दोस्तो जिस औरत के होते हैं ये पांच नाम तो बहाँ पर भेंकर बरबादी आती है यहां तक की पूरा कुल नस्ट हो जाता है गलती से भी किसी भी औरत का ये नाम कभी मत रखना नहीं तो अनर्थ हो सकता है दोस्तो अक्सर आपने देखा होगा कि कई महिलाओ के ऐसे नाम होते हैं जिने लेने पर थोड़ा अजीब तो लगता है ऐसे में आज हम आपको कुछ ऐसे नामों के बारे में बताने बाले हैं जो खास कर महिलाओ के कभी नहीं होने चाहिए शास्तरों के अनुसार महिलाओ के ये नाम रखने पर या उन्हें इस नाम से बुलाने पर भैंकर बरबादी जैसे परिनाम मिलते हैं इसलिए गलती से भी किसी भी औरत का ये नाम कभी नहीं होना चाहिए नहीं तो कुछ भी हो सकता है तो चलिए जानते हैं दोस्तो नमबर बन गांगधारी गांगधारी एक ब्रद और महान शक्तिशाली महिला थी, इनका विभा कौरा बंश में हुआ था, जिसके कारण इसने दुखों का सामना किया और इसके सभी पुत्रों की मिर्तिव हो गई थी, इसलिए कोई भी ब्यक्ति गांधारी नाम इसी को पसंद नहीं है, दोस्तो नमबर टू, कहकई, कहकई राज परिबार से सम्मंद रखती थी, लेकिन उसने नौकरानी के कहने पर अपने ही परिबार में भेदभाव किया, जिसके कारण दुखों का आगमन हुआ, इसलिए अब कोई भी इस नाम को रखना पसंद नहीं करता इस नाम को रखने पर परिबार में दुरगटना जैसे युद्ध होने कब है, लोग मानते हैं दोस्तो नमबर थ्री, मंग्दोदरी मंग्दोदरी का अड़्थ होता है दयालू, गुद्धिमान और गुल्बत्ता, लेकिन ये राभण की पतनी थी इसलिए कोई भी अपनी बेटी का नाम मंग्दोदरी कभी नहीं रखता दोस्तो नमबर फोर, मंथरा मंथरा की बजय से भगबान शिरी राम को लक्षमणबा, देवी सीता सहित, 14 बर्ष बनबास काटना पड़ा था जिसके चलते कोई भी भी बेटी का नाम मंथरा कभी नहीं रखता दोस्तो नमबर फाइप, दुरौपदी दुरौपदी राज कुमारी थी इसके बाद भी लोग अपनी बेटी का नाम दुरौपदी भूल कर भी नहीं रखते क्योंकि दुरौपदी को पाँच पांड़बों के साथ बिभा करना पड़ा था और इस बात के चलते कोई भी मा अपनी बेटी का नाम गलती से भी दुरौपदी कभी नहीं रखती सूपे जैसी नाखुनों की स्वामिनी होने की एक कारण उसका नाम सूर्प नखा पड़ा परन्तु कोई भी माबाप अपनी बेटी का नाम सूर्प नखा कभी नहीं रखता दोस्तों आपके क्या विचार है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और हाँ एक लाइक तो बनता है